आज मैं एक ऐसी घटना का आप सबसे जिक्र करना चाहती हूं जिसको देखकर आप ना हज सकते हैं और ना रो सकते हैं क्योंकि आपके प्रधान मंत्री मानिनिय नरेंद दामोदर दास मोधी ने महत्मा गांधी को लेकर अपने इंटर्विव में जो कुछ कहा उसे सुनकर सिर्फ माथा पीटा जा सकता है हिंदुस्तान का दुरभाग है या सौबभाग राम ही जाने लेकिन उसे ऐसा पहला प्रधान मंत्री मिला जिसके जुबान का कोई खड़ा नहीं हो सकता वो कभी भी कहीं भी कुछ भी कह सकता है बोल सकता है और बेसर्मी के साथ सीना ठोप कर बोल सकता है माहत्मा गांधि को जाने कोई नहीं जानता हूं महत्मा गांधि के बारे में कहा कि उन्हें कोई माधिन देखिया मोधी जी ने कैसे कहा महत्मा गांधी को गांधी फिल्म बनने से पहले देश के बाहर कोई नहीं जानता था माना कि महत्मा गांधी ने मोधी जी की तरह सरकारी खर्चे पर दुनिया नहीं गूमी लेकिन वे बिना गूमे ही पूरी दुनिया में जितने प्रतिस्थित हैं उसके लिए किसी मोधी के प्रमाण पत्र देनी की जरूरत नहीं है मानिय प्रधानमंत्री जी ने महत्मा गांधी के बारे में अपने अज्यान को लेकर ना सिर्फ देश की अस्मिता को अग्हात पोचाया है बलकि देश की प्रतिष्ठा को भी कम किया है गांधी यदि हस्ती न होते तो किसी अंग्रेज को गांधी फिल्म बनानी की जरूरत न पड़ती किसी को महत्मा गांधी के साहित बिचारों पर पीठे साफित न करनी पड़ती मान्यम प्रधान मंत्री जी जब तक पद पर हैं तब तक उनका और उनकी कुर्सी का सम्मान करना हर भारती के लिए एक मजबूरी है लेकिन जिस दिन वे इस पद में हटेंगे तब इतिहास उन्हें और उनके कारिकाल को कूडे दान में डाल देगा वे ना नहरू बन पाएंगे और ना ही इंद्रा गांधी वे ना अटल बिहारी जैसा सम्मान पा सकेंगे और ना ही देश और उन्हें चौधरी चरण सिंग की तरह एक किसान नेता की रूप में याद करेगा वे डॉक्टर मनमोहन सिंग की तरह अर्थ सास्त्री तो कभी कहला ही नहीं सकेंगे उन्हें देश किस रूप में याद करेगा ये त्य करना आसान नहीं है उन्हें ना शेक चिली कहा जा सकता हो ना ही मुगेरी लाल उन्हें ये दोनों उपाधिया देना इन दो बड़े किर कर सकें देश की सेवा करना तो अब उनके बूते की बात ही नहीं रही मोदी जी अपने अज्ञान के लिए निंदा अलोचना क्रोध के नहीं गया के पात रहें मोदी जी को ध्यान रखना चाहिए कि वह उस काशी के सांसद है जिसकी अपनी ज्यान परंपरा है काशी से अब बरों की सन 1982 की फिल्म गांधी बनने के बाद महत्मा गांधी को पहचान मिली इस पर राहूल गांधी ने भी कहा जो लोग नाथुराम गोट से के हिंसा के रास्ते पर चलते हैं वे गांधी को नहीं समझ सकते महत्मा गांधी की किसी शाखर सिछित के पुरमारपत्र की जरूर सकते हैं कि जो लोग नाथुराम गोट से के हिंसा के रास्ते पर चलते हैं वे गांधी को नहीं समझ सकते राहूल ने वीडियो के साथ लिखा सत और आहिंसा के रूप में बापु ने दुनिया को ऐसा मार्ग दिखाया है जो कमजोर से कमजोर व्यक्ति को भी अन्याय के खि आते हैं गांधी जी पूरी दुनिया के लिए एक इंस्पिरेशन थे मार्टिन लूथर किंग जूनियर नेलसन मंडेला एलबर्ट आइंस्टाइन ये सब लोग गांधी से इंस्पायर हुए हिंदुस्तान में करोणों लोग गांधी का रास्ता अपनाते हैं अहिंसा और सत प्रदान मंत्री जो भारत देश का प्रदान मंत्री उसे अब तक नहीं पता कि गांधी को कौन जानता होगा क्या खुद प्रदान मंत्री जानते हैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स पर अपनी राय जरूर रखिएगा तब तक के लिए देखते रहें पूर पीम नियूज मैस ऊश्माथ नामाश काल